वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। हाजिर हूँ Mfenglishcenter से। तो स्टूडेंट, आज की वीडियो जो है उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि इंग्लिश सीखना चाहते हैं और इंग्लिश को जो है वो समझना चाहते हैं और बोलना चाहते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आप जो है वो इंग्लिश मैन नहीं हैं, यानी आप जो है ऐसी कंट्री में पैदा नहीं हुए हैं जहाँ पर जो है इंग्लिश बोली जाती थी, तो अगर आप जो है फिर भी इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो है वो सेंटेंसेस सीखने पड़ेंगे। और सेंटेंसेस की जो है वो मुख्तलिफ़ क्लासिफिकेशन होती है, मुख्तलिफ़ टाइप्स होती है। आपने पढ़े होंगे अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव, तो इससे आगे भी जो है सेंटेंस की क्लासिफिकेशन की जाती है। सेंटेंस जो है हमारे पास बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ़ तरीके के होते हैं। तो आज जो है वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, ये आपको जो है आपके पेपरों में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी और आपको नंबर भी अच्छे दिलाएगी, क्योंकि अगर आज की वीडियो आप पूरी देखते हैं, सही से समझ के देखते हैं, तो आपको इंग्लिश बोलनी भी आएगी थोड़ी बहुत और आपको जो है पेपरों में भी फ़ायदा होगा और आप ऐसे भी खुद लिख सकेंगे। तो आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी बात। तो स्टूडेंट, इसमें जो है हम क्या पढ़ेंगे, declarative सेंटेंसेस। तो declarative सेंटेंसेस क्या होते हैं मैं आपको खुल के समझाऊंगा, और हम जो है वो दूसरे में पढ़ेंगे interrogative सेंटेंसेस। तो interrogative का तो मतलब आपको पता ही होगा कि interrogative सेंटेंसेस ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जिसमें हम कोई सवाल करते हैं, कोई जो है इंक्वायरी करते हैं। तो आज यहाँ इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं और मैं आपको समझा देता हूँ। तो स्टूडेंट, एक्सरसाइज शुरू करने से पहले कहूँगा कि अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करना कोई इतनी ज़्यादा बड़ी बात नहीं है आप लोगों के लिए। और अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो ये हमारे लिए एक रिवॉर्ड होगा। और लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा दोस्तों में। तो सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ता हूँ और उसके बाद एक्सप्लेन करता हूँ क्या लिखा हुआ है। स्टूडेंट, इसमें जो है मैं आपको एक्सरसाइज नंबर 1 और एक्सरसाइज नंबर 2 जो है वो दोनों कराऊंगा। और आप अगर हमसे कांटेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर आ रहा होगा। तो सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या कहा जा रहा है। Type of sentences. In English we have different type of sentences, each type is use for a specific purpose. Below are two sentence types and the purpose for which each type is used. देखिए स्टूडेंट, इसमें क्या कहा जा रहा है, जैसा कि मैंने शुरुआत में बात की कि इंग्लिश में जो है वो मुख्तलिफ टाइप है सेंटेंसेस की, और हम जो है वो मुख्तलिफ जगह पर जो है वो मुख्तलिफ पर्पस के लिए मुख्तलिफ सेंटेंसेस बोलते हैं और उनको इस्तेमाल करते हैं। जैसे कहीं पर जो है हम ऑप्टेटिव टेंस कहते हैं, यानी तमन्ना वाले जुमले कहते हैं कि काश मेरे को जो है वो पैसे मिल जाएँ या काश जो है मैं पास हो जाऊँ। और कहीं पर जो है हम जो है वो नेगेटिव interrogative सेंटेंसेस कहते हैं। तो स्टूडेंट, यहाँ पर जो है आपको दो सेंटेंसेस पढ़ाए जाएंगे, यानी दो टाइप के सेंटेंसेस पढ़ाए जाएंगे। एक जो है वो declarative सेंटेंसेस। तो declarative सेंटेंसेस बता देता हूँ क्या होता है और आपको समझने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी और डेफिनेशन हमेशा याद रहेगी, क्योंकि आज की वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो declarative सेंटेंसेस ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जिसमें कोई फैक्ट बताया जा रहा हो, फैक्ट यानी कोई हकीकत बताई जा रही हो, कोई ऐसी बात बताई जा रही हो जिसको आप नहीं चेंज कर सकते हैं या जो चीज़ हो चुकी है। इसको बस इतना याद रखें कि declarative सेंटेंसेस ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जिसमें कोई फैक्ट बताया जा रहा होता है। अब जैसे कि मैं आपको बता दूं, I am tired, मैं जो है वो थका हुआ हूँ। अब आप एक थके हुए हो ना, अब आप कोई ऐसी दवाई नहीं पी सकते, ना ही कोई ऐसी चाय पी सकते हो, ना ही कोई ऐसा पानी जिसको पीते ही आप जो है वो बिल्कुल ऐसे हो जाओ कि आपको कोई थकन ही ना हो। तो ये एक फैक्ट है ना कि आप थके हुए हो, तो declarative सेंटेंस में फैक्ट बताए जाते हैं। तो मैं चलें आपको जो है इसकी इंस्ट्रक्शन पढ़ता हूँ और फिर आगे जो है और एग्जाम्पल कराता हूँ। Declarative sentences are sentences that are generally called statements, they can be affirmative और नेगेटिव। देखिए स्टूडेंट, स्टेटमेंट से मुराद है इसमें जो है आप कोई बात बता रहे होंगे, यानी कोई फैक्ट बता रहे होंगे, तो यहाँ पर आप स्टेटमेंट दे रहे होंगे। अब आप declarative सेंटेंसेस में जो है वो अफर्मेटिव भी कह सकते हैं, नेगेटिव भी कह सकते हैं। अब जैसे कि आप इस बात को इस तरह समझ लें कि नेगेटिव किस तरह कहेंगे declarative में। अब कोई चीज़ जो है वो फैक्ट नहीं है, जैसे कि ये चीज़ फैक्ट नहीं है कि सूरज जो है वो मगरिब से उगता है, तो ये बात सच है ना कि सूरज मगरिब से नहीं उगता, तो ये एक हकीकत भी है कि सूरज मगरिब से नहीं उगता और नहीं कह रहे हैं तो नेगेटिव हो गया, तो ये एक फैक्ट भी हो गया और नेगेटिव भी हो गया। तो आगे एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल से आपको बात और अच्छी तरीके से समझ में आएगी। जैसा कि मैंने आपको समझाया, I am tired, मैं थका हुआ हूँ, यानी ये एक फैक्ट है, आप थके हुए हो। अब आप जो है सुबह सुबह उठे हो तो थके हुए तो नहीं होगे, क्योंकि रात भर आपने 12 से 8 घंटे की नींद पूरी की है, तो आप थके हुए नहीं होगे। तो क्या कहोगे, I am not tired, यानी आप थके हुए नहीं हो। ये एक हकीकत है ना कि आप नहीं थके हुए हो। तो आप देखते हैं ये क्या लिखा हुआ है, राहील is hungry, राहील एक भूखा है, यानी उसको भूख लग रही है। अब किसी इंसान को भूख लग रही है तो अब आप उसकी भूख कैसे मिटा सकते हैं? खाना खिला के। कोई और तरीका तो नहीं है कि आप उसकी भूख मिटा दें, कोई ऐसा जो है कोई आपके पास ना कोई ऐसी चीज़ है जिससे आप जो है पढ़ें और वो उसकी भूख मिट जाए। अब कोई और तरीका तो नहीं है ना भूख मिटाने का कि आप जो है उसको कोई मशीन के पास बिठा दें उसकी भूख मिट जाए, बल्कि अगर भूख मिटाना है तो खाना खिलाएंगे। तो एक फैक्ट है ना कि एक इंसान भूखा एक हकीकत है। अब कोई इंसान भूखा नहीं है, उसने खाना खा लिया है, पेट भर के खाना खा लिया है, तो यहाँ पर राहिल की मिसाल ही ले लें, राहिल is not hungry. देखें स्टूडेंट, यहाँ पर is not जो है ये कॉन्ट्रैक्शन में लिखा हुआ है, यानी जोड़ के लिखा हुआ है। तो मैं जो है इसे कॉन्ट्रैक्शन में नहीं पढ़ूंगा, खोल के पढ़ूंगा, यानी इजेंट नहीं पढ़ूंगा, is not पढ़ूंगा, ताकि आपको बात समझने में आसानी रहे, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन जो है अक्सर बच्चे नहीं समझ पाते हैं, तो इसलिए जो है मैं कॉन्ट्रैक्शन को खोल देता हूँ ताकि आपको बात समझने में आसानी रहे। तो स्टूडेंट यहाँ पर लिखा हुआ है राहिल जो है वो भूखा नहीं है। अब ये हकीकत है, उसने खाना खा लिया है, वो भूखा नहीं है, तो यहाँ पर declarative सेंटेंस है ना, हकीकत बयान हो रही है। तो उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ में आई होगी। I have four pencils, तो आपकी डिबिया में आपके पास दो चार पेंसिल्स हैं, तो ये हकीकत है आपके पास चार पेंसिल है। अब ऐसा तो नहीं है कि तीन पेंसिल हो आप कह रहे हो चार हैं, बल्कि आपकी डिबिया में चार पेंसिल्स हैं ना। अब ऐसा भी नहीं हो सकता कि कोई डिबिया भी ना खोले और डिबिया को छुए भी नहीं और आपकी पेंसिल गायब हो जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता। एक हकीकत है, आपकी डिबिया में अगर चार पेंसिल हैं तो हैंगी।
अब ये तसव्वुर कर लें कि चार पेंसिल नहीं है तो क्या होगा? I don't have four pencil, मेरे पास चार पेंसिल नहीं है। अब आपकी डिबिया में चार पेंसिल नहीं है, ये हकीकत है। तो अब आप कोई ऐसी चीज़ कर सकते हैं जिससे उसमें चार आ जाए, चार पेंसिल हो जाए, बगैर डिबिया को छुए, बगैर हाथ लगाए। तो ये हकीकत है कि राहिल भूखा है, आपके पास चार पेंसिलें हैं और आप थके हुए हो, और अगर नहीं हो तो ये भी हकीकत है। तो उम्मीद करता हूँ declarative सेंटेंस समझ में आ गया होगा। आप इंटरोगेटिव देख लेते हैं। इंटरोगेटिव सेंटेंस काफ़ी आसान होते हैं जिसमें जो है हम सवाल करते हैं सिंपली, और ये जो है नेगेटिव भी हो सकते हैं, अफर्मेटिव। तो चलिए इंस्ट्रक्शन पढ़ते हैं और बताता हूँ क्या लिखा हुआ है। Interrogative sentences are what we call question from and are used to make inquiries, to confirm information and so on. They can be affirmative और नेगेटिव। देखें स्टूडेंट, इंटरोगेटिव सेंटेंस जो है ये भी अफर्मेटिव और नेगेटिव होते हैं। अफर्मेटिव क्या होता है? अफर्मेटिव ऐसे सेंटेंस होते हैं जो कि पॉजिटिव हो, यानी जिसमें जो है मुस्बत बात की जा रही हो, ना ही कोई इनकार हो रहा हो और ना ही कोई सवाल पूछा जा रहा हो। अफर्मेटिव ऐसे सेंटेंस होते हैं। नेगेटिव क्या होता है? जिसमें किसी चीज़ का इनकार किया जा रहा होता है या किसी चीज़ को मना किया जा रहा होता है। जैसे कि मैं खाना नहीं खाता, मैं बाहर नहीं जाता, तो नहीं आ रहा होता है। और अफर्मेटिव में ना ही नहीं आ रहा होता है और ना ही कोई सवाल पूछा जा रहा होता है। लेकिन जो है वो इंटरोगेटिव में अफर्मेटिव हो सकता है, यानी आप जो है वो ना नहीं लगा रहे हैं, सिर्फ सवाल पूछ रहे हैं, तो ये एक अफर्मेटिव हो गया। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आई होगी। तो इंटरोगेटिव ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें आप जो है वो सवाल पूछते हैं। सवाल किससे पूछते हैं? अपने टीचर से भी पूछ सकते हैं, किसी ऐसे इंसान से जिसने कोई जुर्म किया हो और कोई ऐसी बात जो आपको नहीं पता हो इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए। अब आपको जो है नहीं पता है कि डिबिया में कितनी पेंसिल है, तो आप क्वेश्चन ही करोगे कि भाई डिबिया में कितनी पेंसिल है। आप जो है पूछोगे ना कितनी पेंसिल है डिबिया में, तो क्वेश्चन कर रहे हो। तो ये होते हैं इंटरोगेटिव। तो यहाँ पर जो है हमें एग्जाम्पल दी हुई है, बात और अच्छी तरीके से समझ में आएगी। Are you hungry, तो ये है अफर्मेटिव, यानी इसमें कोई इनकार नहीं हो रहा है, बस क्वेश्चन जो है पूछा जा रहा है। तो क्या तुम भूखे हो? अब अगर आप भूखे हो तो बोलोगे हाँ हूँ, नहीं हो तो मना कर दोगे। अब यहाँ पर भी जो है वो आपसे सवाल ही हो रहा है, लेकिन नेगेटिव में हो रहा है। तो देखते हैं क्या लिखा हुआ है, आर नॉट यू हंग्री या आरंट यू हंग्री, क्या तुम भूखे नहीं हो या क्या तुम भूखे हो। तो इसमें जो है वो सवाल हो रहा है ना, क्या तुम भूखे नहीं हो, नहीं आ रहा है तो इसलिए नॉट लगाया। तो ये क्या हो गया, इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव। तो इसमें नेगेटिव भी है और ये अफर्मेटिव है, यानी पॉजिटिव जुमला है, इसमें कोई इनकार नहीं हो रहा है। तो स्टूडेंट पॉजिटिव जो अफर्मेटिव को इसलिए कहते हैं क्योंकि अफर्मेटिव का जो सिनोनिम्स होता है वो पॉजिटिव होता है, तो इसलिए जो है वो अफर्मेटिव को पॉजिटिव भी कहा जाता है। स्टूडेंट अगले सेंटेंस में जो आपसे कहा जा रहा है वो ये कहा जा रहा है कि did you do your homework, क्या तुमने जो है वो अपना काम कर लिया है। अक्सर आपके टीचर और आपके जो पेरेंट्स होते हैं वो ये आपसे सवाल करते हैं ना, अब वो आपसे यही सवाल नेगेटिव में भी कर सकते हैं। वो कह सकते हैं did not you do your homework या Didn't you do your homework, क्या तुमने जो है वो अपना काम कर लिया है या क्या तुमने जो है अपना काम नहीं किया है, तो वो नहीं लगा सकते हैं interrogative के साथ। तो अब देख लेते हैं आगे क्या है। Have you wash the dishes, क्या तुमने जो है वो डिशेस जो है वो धो ली है। डिशेस यानी बर्तन जो है तुमने धो लिए हैं। अक्सर जो है ये सवाल आपसे नेगेटिव में भी हो सकता है। Have not you wash the dishes as yet, क्या तुमने जो है वो अभी तक डिशेस नहीं धोई हैं, यानी यहाँ पे नहीं लगाया जा रहा है, तो इसीलिए जो है हैव के साथ नॉट आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बात अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। अब जो है हम अपनी एक्सरसाइज नंबर वन कर लेते हैं, उसके बाद एक्सरसाइज नंबर टू कर लेते हैं। तो स्टूडेंट आपको जो एक्सरसाइज नंबर वन में इंस्ट्रक्शन दी हुई है, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं और फिर देख लेते हैं इसमें क्या करना होगा। Below is a list of sentences. Against each one write what type of sentences it is, for example declarative, affirmative or interrogative, negative and so on. The first one has been done for you as an example. देखें स्टूडेंट, इसमें कहा जा रहा है कि नीचे जो है आपको मुख्तलिफ टाइप दी हुई है सेंटेंसेस की, जो declarative अफर्मेटिव भी हो सकते हैं, जो इंटरोगेटिव नेगेटिव, या फिर आगे जो और भी हो सकते हैं। यानी ये वाला जो है वो declarative नेगेटिव भी हो सकता है और इंटरोगेटिव अफर्मेटिव। तो आपने जो है वो सेंटेंस पढ़ना है और पहचानना है। तो मैंने जो है आपको ऊपर इंस्ट्रक्शन अच्छी तरीके से समझाई है और इंस्ट्रक्शन इसीलिए अच्छी तरीके से समझाई थी ताकि आपको नीचे समझने में मुश्किल ना हो। एक बात आप समझ लें कि अगर नॉट आ रहा है तो चीज़ जो है वो नेगेटिव होगी, चाहे declarative हो या interrogative। अगर नॉट नहीं आ रहा है तो चीज़ जो है वो नेगेटिव नहीं होगी बल्कि अफर्मेटिव होगी। अब आपने जो है वो ये देखना होगा कि इसमें कोई फैक्ट बताया जा रहा है या सवाल पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले पढ़ लेते हैं और देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। सबिया इज़ शेवरिंग, यानी सबिया जो है वो काँप रही है। तो काँप रही है यानी एक फैक्ट है। अब इसमें सवाल तो नहीं हो रहा ना, सवाल नहीं हो रहा तो यानी ये डिक्लेरेशन है। अब ये देख लेते हैं कि नेगेटिव है या नहीं है। नॉट नहीं आ रहा तो नेगेटिव नहीं है, अफर्मेटिव है। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। अब दूसरा देखते हैं। Are we going to the football field, क्या हम जा रहे हैं फुटबॉल के मैदान में या जहाँ पर फुटबॉल खेली जाती है वहाँ पर। तो देखें सबसे पहले आर आ रहा है तो क्या हो रहा है, सवाल हो रहा है, आपको क्वेश्चन मार्क भी नज़र आ रहा होगा। अब देख लेते हैं कि अफर्मेटिव है नेगेटिव। अगर अफर्मेटिव है तो नॉट नहीं होगा और बिल्कुल यहाँ पर नॉट नहीं है तो ये क्या है, interrogative अफर्मेटिव। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। अब आगे देखते हैं तीसरा, the stranger was not calling from the hospital. देखिए स्टूडेंट, इसमें कहा जा रहा है कि अजनबी जो है वो कॉल नहीं कर रहे थे हॉस्पिटल, यानी हॉस्पिटल नहीं कॉल कर रहे थे। अब वो अजनबी है इसलिए नहीं कर रहे थे। तो अब देखें यहाँ पर जो है पहचानते हैं कि सेंटेंस क्या है।
तो क्या है declarative. अब declarative में क्या है, नेगेटिव है या अफर्मेटिव, ये पहचानते हैं। देखें नॉट आ रहा है तो नॉट आ रहा है तो आंखें बंद करके नेगेटिव है, कोई काम नहीं हुआ, तो क्या हुआ, declarative नेगेटिव। अब फोर देखते हैं, will you come to my house tomorrow to study. देखें स्टूडेंट इसमें कहा जा रहा है कि क्या तुम आओगे मेरे घर पढ़ने के लिए। अब यहाँ पर जो है वो सवाल हो रहा है, कैसे पहचान में आ रहा है, क्वेश्चन मार्क। ये तो हर कोई जानता है कि क्वेश्चन मार्क आ रहा है तो क्वेश्चन किया जा रहा होगा, तो ये हो गया interrogative. अब यहाँ पर देखते हैं कि नेगेटिव है या अफर्मेटिव। देखिए नेगेटिव होता तो नॉट आ रहा होता, नॉट नहीं आ रहा। तो स्टूडेंट आपको बात किस तरह समझ में आ रही है, कोई मसला तो नहीं हो रहा है? अगर कोई मसला हो रहा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मैसेज कर दीजिएगा। और अगर आपको बात अच्छी तरह समझ में आ रही है तो अप्रिसिएशन के लिए हमारे एक इनाम के लिए, रिवॉर्ड के लिए मैसेज कीजिएगा, ताकि हमें भी अच्छा लगे। अब देखें स्टूडेंट फाइव में क्या कहा जा रहा है। फाइव में कहा जा रहा है कि I like to play cricket. बहुत से लोगों को पसंद है क्रिकेट खेलना, तो मुझे भी पसंद है क्रिकेट खेलना। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है। अब यहाँ पर एक फैक्ट बताया जा रहा है, मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है, हकीकत है। अब कोई मुझे बोल दे नहीं पसंद तो मैं मना करूँगा, भाई मुझे तो पसंद है। तो अब यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन मार्क नहीं आ रहा, यानी क्या हुआ, declarative हो गया। अब अफर्मेटिव है नेगेटिव ये देखते हैं, नॉट नहीं आ रहा है तो अफर्मेटिव हो गया। अब आगे देखते हैं इजेंट, is not लिखा हुआ है, कॉन्ट्रैक्शन में इजेंट हो गया। This your book, क्या ये तुम्हारी बुक नहीं है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, क्वेश्चन मार्क आ रहा है, तो ये क्या हो गया, interrogative. और नॉट आ रहा है तो क्या हो गया, नेगेटिव। इंट्रो प्लस नेगेटिव हो गया या इंट्रो नेगेटिव हो गया, interrogative नेगेटिव सेंटेंस हो गया। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ रही होगी बात। अब आपका सातवां देख लेते हैं। सातवां जो है वो ये है कि are not you the girl who won the gold medal. क्या तुम वो लड़की हो जो गोल्ड मेडल जीती थी? अक्सर सवाल होता है ना, क्या तुम वो बच्चे हो जिसने पानी गिराया था, क्या तुम वो बच्चे नहीं हो जिसने पानी नहीं गिराया था। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या तुम वो लड़की हो जो गोल्ड मेडल जीती थी। अक्सर तो बच्चे जीत लेते हैं तो बता देते हैं, लेकिन शायद इसने नहीं बताया होगा। अब यहाँ पर देखते हैं क्या आ रहा है। सबसे पहले क्वेश्चन मार्क आ रहा है तो सीधा सीधा क्या हो गया, interrogative सोचने की टेंशन खत्म। अब नॉट आ रहा है, थोड़ा बहुत सोचना पड़ेगा, अफर्मेटिव है नेगेटिव, तो इतना कोई मुश्किल बात नहीं है। नॉट आ रहा है तो नेगेटिव होगा, तो interrogative नेगेटिव, सही है। अब आखिरी देखते हैं, फिर बात को ख़त्म करते हैं। तो इस वाले सवाल का जो जवाब है वो आप कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर लिखिएगा, ताकि मुझे पता रहे कि आपने समझा या नहीं समझा। तो आठवां जो है वो ये है कि Juman doesn't like to play hockey. अब यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन लिखा हुआ है, यानी डज को नॉट के साथ मिला दिया। कॉन्ट्रैक्शन में अब लब, हम लफ्ज़ों को छोटा कर देते हैं, यानी एक वर्ड को दूसरे वर्ड से मिला देते हैं। नॉट अलग वर्ड है, डज अलग वर्ड है, लेकिन मिला दिया। तो यहाँ पर देखें आप, यहाँ पर जो है क्वेश्चन मार्क नहीं आ रहा, declarative हो गया, यानी हमें दो ही टाइप पढ़ाई हैं तो declarative. अब नॉट आ रहा है तो नेगेटिव हो गया। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। ये वाला जो जुमला था वो declarative नेगेटिव था। तो यहाँ तक आपको बात अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, उम्मीद करता हूँ। अब जो है हम देख लेते हैं कि एक्सरसाइज नंबर टू में क्या बताया जा रहा है। एक्सरसाइज नंबर टू भी इंपॉर्टेंट है और वो भी इससे रिलेट करती है, तो चले देख लेते हैं। तो स्टूडेंट एक्सरसाइज नंबर टू में आपसे कहा जा रहा है कि change all the affirmative sentences in exercise one into negative and all the negative ones into affirmative. यानी आपको जितने भी सेंटेंस दिए हुए थे एक्सरसाइज नंबर वन में, उसे आपने जो है वो अफर्मेटिव से नेगेटिव में ले जाना है, यानी नेगेटिव से अफर्मेटिव में ले जाना है। यहाँ पर आपसे ये बात की जा रही है कि जो अफर्मेटिव में सेंटेंस दिए हुए ना आपको, उसे नेगेटिव कर दें और जो नेगेटिव है वो उसे जो है वो अफर्मेटिव कर दें, लेकिन declarative को interrogative नहीं करना है और ना ही interrogative को declarative. तो चले मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह होगा ये। तो स्टूडेंट यहाँ पर आपको जो है वो लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। तो ये जो है हमारे पास क्या है, अफर्मेटिव है, तो इसे हमने नेगेटिव करना है। देखें यहाँ पर जो है वो सबिया इज़ शेवरिंग है, यानी हमें इसे करना होगा सबिया इज़ नॉट शेवरिंग। तो उम्मीद करता हूँ बात समझ गए होंगे। अब मैं आपको ये तमाम के तमाम करके दिखा देता हूँ और आप इसे अपनी नोटबुक में उतार लीजिएगा, ताकि जो है ये आपको ये वाली जो एक्सरसाइज है और जो ये declarative interrogative है अच्छी तरह समझ में आ जाए। तो चले मैं दिखा देता हूँ। तो स्टूडेंट आपको जो है वो लिखे हुए नज़र आ रहे होंगे, तो मैं पढ़ता जाता हूँ और एक्सप्लेन करता जाता हूँ। सबिया इज़ शेवरिंग, सबिया कांपती है, तो इसमें नॉट लगा देंगे तो क्या बन जाएगा, Sabiya is not shivering, Sabiya जो है वो नहीं कांपती है, यानी हमने अफर्मेटिव को नेगेटिव कर दिया। अब आगे देख लेते हैं, are we going to the football field, क्या हम जा रहे हैं फुटबॉल के ग्राउंड में या फुटबॉल के मैदान में। तो यानी नेगेटिव है, interrogative है तो interrogative ही रहने देंगे, लेकिन नेगेटिव कर देंगे इसे। कैसे करेंगे, are not we going to the football field या आंट। आंट यहाँ पर जो है वो कॉन्ट्रैक्शन है, बार बार बता रहा हूँ ताकि समझ में आ जाए बात। देखिए स्टूडेंट यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्या हम नहीं जा रहे हैं फुटबॉल के मैदान में, तो यहाँ पर हमने क्या किया, अफर्मेटिव था नेगेटिव कर दिया, यानी यहाँ नॉट नहीं था नॉट लगा दिया। अब आगे देखते हैं। देखें स्टूडेंट हमारे पास जो तीसरा सेंटेंस है वो ये है कि the stranger was not calling from the hospital. देखिए स्टूडेंट इसमें कहा जा रहा है कि स्ट्रेंजर जो है वो नहीं कॉल कर रहे थे हॉस्पिटल, यानी जो अजनबी लोग हैं वो नहीं कर रहे थे हॉस्पिटल कॉल। तो ये क्या है, ये जो है वो नेगेटिव था। अब इसे जो है वो अफर्मेटिव कर देते हैं, नॉट हटा देते हैं, अफर्मेटिव हो जाएगा। The stranger was calling from the hospital, अजनबी जो है वो कॉल कर रहे थे हॉस्पिटल, यानी फ़ोन कर रहे थे हॉस्पिटल और हॉस्पिटल से मदद बुला रहे थे। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। अब आगे पढ़ते हैं। Will you come to my house tomorrow to study, क्या तुम आओगे मेरे घर पढ़ने के लिए। अब यहाँ पर देखें नेगेटिव नहीं है, यानी अफर्मेटिव है, जैसा कि हम पढ़ पढ़ चुके हैं और ये कर चुके हैं। तो अब इसे क्या करना है, नॉट लगा देना है और नेगेटिव कर देना है। Will not you come to my house tomorrow to study, क्या तुम नहीं आओगे मेरे घर कल पढ़ने के लिए। तो ये हमने क्या किया, इसके अंदर नॉट लगाया और इसे जो है वो नेगेटिव कर दिया। अब आगे देखते हैं।
पांचवा जो स्टूडेंट वो ये है कि I like to play cricket. देखिए स्टूडेंट इसमें कहा जा रहा है कि मुझे पसंद है क्रिकेट खेलना और मुझे अच्छा लगता है खेलना। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर जो है वो do not लगाएंगे। क्यों? क्योंकि ये जो है वो प्रेजेंट है और प्रेजेंट में जब भी interrogative करते हैं तो do not लगाते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं क्या आएगा, I do not like to play cricket, मुझे पसंद नहीं है क्रिकेट खेलना। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। Do not लगाने से ये क्या हो गया, ये जो है अफर्मेटिव से नेगेटिव हो गया। अब देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। स्टूडेंट हमारे पास जो छठा स्टेटमेंट है वो ये है कि is not this your book, क्या ये तुम्हारी बुक नहीं है। तो अब इसे जो है वो हमने क्या करना है, अफर्मेटिव में ले जाना है। ये जो है आपको नेगेटिव में दिया हुआ है, तो इसको आप अफर्मेटिव में कैसे लेके जाएंगे, नॉट हटा दीजिए, अफर्मेटिव में चला जाएगा। तो क्या बनेगा, is this your book, क्या ये बुक जो है वो तुम्हारी है। तो इस तरह से जो है वो आप किसी भी अफर्मेटिव को नेगेटिव में ले जा सकते हैं या किसी भी नेगेटिव को अफर्मेटिव में। अगर आपको नॉट दिया हुआ है तो आप जो है वो एन ओ टी not हटा दें, वो नेगेटिव से अफर्मेटिव में आ जाएगा। अगर जो है आपको नॉट नहीं दिया हुआ है, नॉट लगा दें तो वो नेगेटिव में चले जाएगा। तो स्टूडेंट उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। आप सातवां देख लेते हैं। Are not you the girl who won the gold medal, क्या तुम वो लड़की हो जो कि गोल्ड मेडल जीती थी। अब यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, सवाल पूछा जा रहा है, लेकिन क्या है, नेगेटिव है, तो इसके अंदर से नॉट हटा दें, अफर्मेटिव बन जाएगा। Are you the girl who won the gold medal, क्या तुम वो लड़की हो जो कि गोल्ड मेडल जीती थी। तो यहाँ पर क्या हुआ, नेगेटिव से ये हो गया अफर्मेटिव, लेकिन जो है क्वेश्चन ही रहा। क्यों? क्योंकि हमने जो है वो declarative सेंटेंस को interrogative में नहीं करना था, बल्कि अफर्मेटिव को नेगेटिव में करना था। तो आप आखिरी देख लेते हैं और उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ में आ गई होगी। देखें स्टूडेंट हमारे पास जो आठवां है वो ये है कि Juman does not like to play hockey, यानी जुमान को जो है वो हॉकी खेलना पसंद नहीं है। अब मैं आपको एक प्लस बात बता दूं कि हॉकी जो है वो पाकिस्तान का नेशनल स्पोर्ट है, यानी कौमी खेल है। तो अब ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है नेगेटिव। हमने क्या करना है, नेगेटिव से अफर्मेटिव में लाना है। तो डस not हटा दें और एस लगा दें तो क्या होगा, ये जो है वो नेगेटिव से जो है वो अफर्मेटिव में आ जाएगा। अब एस क्यों लगा रहे हैं, देखें स्टूडेंट ये जो है वो प्रेजेंट का जुमला है, तो प्रेजेंट में आप जब भी डस हटाते हैं तो यहाँ पर आपको एस लगाना पड़ता है, वर्ब के साथ एस का इजाफा होता है थर्ड पर्सन में। तो उम्मीद करता हूँ बात समझ में आ गई होगी। इंशाल्लाह इसके ऊपर भी आने वाले वक्तों में वीडियो बना दूंगा ताकि आपको ये जो है प्रेजेंट पास्ट समझने में भी आसानी रहे। Juman likes to play hockey, Juman जो है वो हॉकी खेलना पसंद करता है, यानी यहाँ पर जो है वो अफर्मेटिव हो गया। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ पर आपको बात समझ में आ गई होगी। मैंने तमाम जो है वो दोनों एक्सरसाइज करा दी हैं, खुलकर एक्सप्लेन भी कर दी है। अगर कोई गलती, क्यूरी, डिफ़िकल्टी रह गई हो या कुछ बात समझ में नहीं आई हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मैसेज कर दीजिएगा, इंशाल्लाह रिप्लाई करूँगा। Thanks for watching.